Hi everyone, सो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी ये wedding and party makeup look जो कि मैंने बहुत ही अफोर्डेबल प्रोडक्ट्स के साथ क्रिएट किया है। आप भी इसको क्रिएट कर सकते हैं बहुत ही ईजीली। चलिए करते हैं makeup स्टार्ट। सबसे पहले मैं यहाँ पे लूँगी एलोवेरा जेल, जिससे मैं बनाऊंगी अपने makeup का बेस फेस पे। सो एलोवेरा जेल आपको अच्छे से अपनी स्किन में एब्जॉर्ब करना है। अगर आपके पास प्राइमर है आप यूज़ कर सकते हैं, बट क्योंकि ये अफोर्डेबल प्रोडक्ट के साथ makeuplook मैं क्रिएट कर रही हूँ इसलिए मैंने एलोवेरा जेल ही यूज़ किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ अंडर आई जेल। जल्दी ही मैं इसका रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। ये बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही अच्छी क्रीम है जो makeup के नीचे मैं अभी लगा रही हूँ। आपके पास है तो लगाइए, वरना कोई नहीं। उसके बाद हम फाउंडेशन लगाएंगे। यहाँ पे मैं मी ऑन का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। मैं यहाँ पे थोड़ा सा फाउंडेशन अपने हाथ पे निकाल लूँगी ताकि ज़्यादा फाउंडेशन ना लग जाए। अगर रिक्वायर्ड होगा तो मैं थोड़ा सा और बाद में ले लूँगी। ये फाउंडेशन बहुत ही अफोर्डेबल है और काफ़ी अच्छी कवरेज भी देता है। मुझे भी इसको यूज़ किए हुए चार पाँच बारी हो गया और मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से आप उस पूरे फाउंडेशन को अच्छे से डैप करके ब्लेंड कर लीजिए। आप चाहें तो ब्रश की हेल्प भी कर सकते हैं, जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो। अगर आपके ज़्यादा डार्क सर्कल्स हैं तो आप थोड़ा फाउंडेशन लेके अपने आईलिड पे और लगा लीजिए और फिर ब्यूटी ब्लेंडर से कुछ इस तरीके से ब्लेंड कर लीजिए, तो वो जो डार्क स्पॉट है ना वो सारा हाइड हो जाता है। अब फाउंडेशन के बाद मैं यहाँ पे लगा रही हूँ अपना रेगुलर Compact पाउडर। आपके पास जो भी Compact पाउडर आप यूज़ कर सकते हैं, लूज़ पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। और ये हम इसलिए कर रहे हैं ताकि हमारा जो फाउंडेशन है वो अच्छे से स्टे करे हमारे फेस पे, जो हमारा makeup है वो ग्लो करे। और अगर बेस अच्छा बनेगा तो डेफिनेटली फिर आपका makeup बहुत अच्छा लगेगा भी। और मेक श्योर कि आप फेस के साथ साथ अपने ईयर्स और थोड़ा सा नेक एरिया में भी उसको अप्लाई करें। वो भी makeup प्रोडक्ट्स यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ, कोशिश करके मैं वो मेंशन कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसी वीडियो के नीचे, आप चेकआउट कर सकते हैं। बेसिक सा बेस यहाँ पे बनके तैयार है। अब हम आईज पे फोकस करेंगे। मैंने थोड़ा सा येलो गोल्डन आई शेडो लेकर मैं अपने पूरे आईलिड पे उसको अच्छे से स्प्रेड कर लूँगी। सो, ये makeuplook उन लोगों के लिए है जो सैलून अभी तो बंद है, बट सैलून जब ओपन भी हो जाएंगे तो वो नहीं जाना चाहते और उनको पार्टी और शादी भी अटेंड करनी है। तो बहुत ही ईजी स्टेप्स के साथ सिंपल तरीके से आप ये makeup कर सकते हैं। कोई भी टेक्निक हमने इसमें यूज़ नहीं करी और बहुत ही सिंपल प्रोडक्ट्स भी इसमें यूज़ किए हैं। गोल्डन आई शेडो को लगाने के बाद यहाँ पे मैंने लिया है पिंक कलर, जो कि मैं आईज़ के एकदम कॉर्नर वी पे और क्रीज पे थोड़ा सा लगाऊंगी। आपके आउटफिट का जो भी कलर हो आप वो ले लीजिए पिंक के जगह पे।
अब हम फिल करेंगे यहाँ पे आई ब्राउज। अगर आपके पास आई ब्राउ पेंसिल या फिलर नहीं है तो डोंट वरी, मैंने भी यहाँ पे अपने आई शेडो पैलेट से ब्लैक या ब्राउन कलर आप ले लीजिए और अपने एक ब्रश से, ब्रश की हेल्प से आप अपने पूरे आई ब्राउज को फिल कर लीजिए। अब बारी आती है ब्लशर की। चाहे आपके पास शिमरी ब्लशर हो या फिर मैट ब्लशर हो, आप कोई भी ब्लशर हो ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने भी अपना रेगुलर सा बहुत ही सिंपल सा ब्लशर लिया है पिंक कलर का। पहले मैंने अपने फेस को, अ, पाउच शेप बनाकर, अ, ब्लशर लगाया है चीक्स पे और फिर स्माइल कर कर लगाया है। इससे बहुत अच्छे से चीक पे स्प्रेड हो जाता है, अ, पूरा ब्लशर। और ब्लशर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है क्योंकि बहुत अच्छा लुक इससे क्रिएट होता है पूरे makeup का। उसके बाद आप सिंपल जो भी काजल एंड लाइनर आपके पास है आप वो लगा लीजिए। यहाँ पे मैं काजल से ही लाइनर क्रिएट कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ लैक्मे का आइकॉनिक मस्कारा। अपनी आई लैशेज़ को थोड़ा लेंथ देने के लिए हम मस्कारा यूज़ करते हैं। ये हमारी आईज़ को बोल्ड भी बनाता है। अगर आपके पास मस्कारा नहीं है तो आप ये स्टेप स्किप कर सकते हैं बिल्कुल। अब यहाँ पे बारी आती है हाईलाइटर की। तो मैंने थोड़ा सा हाईलाइटर लेके चीक बोन्स पे पहले लगाया और उसके बाद मैंने अपनी नोज़ पे लगाया। आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छा हाईलाइटर है, मैंने लास्ट वीडियो में भी शेयर करा था। थोड़ा सा फोरहेड पे और थोड़ा सा चिन पे भी हम इसको अप्लाई कर लेंगे। सो, अब हम अप्लाई करेंगे लिपस्टिक। अगर आप पिंक लिपस्टिक अप्लाई करने वाले हैं तो पिंक पेंसिल ले लीजिए आउटलाइन करने के लिए, या रेड अगर आप अप्लाई करने वाले हैं तो रेड आउटलाइन के लिए पेंसिल ले लीजिए। आउटलाइन करने से आपकी लिपस्टिक बिल्कुल भी लिप्स के इधर उधर नहीं जाती और बहुत ही अच्छे से अप्लाई भी हो जाती है। अब मैं लिक्विड लिपस्टिक है ये मेरी और मैं ये अप्लाई कर लूँगी अच्छे से। makeup तो पूरा हो चुका है बट एक चीज़ अभी रहती है, वो है आई पे ये ग्लिटर। तो ये ग्लिटर्स मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। मेरे पास गोल्डन एंड सिल्वर दोनों कलर के हैं। बहुत ही ईजीली आपको किसी भी कॉस्मेटिक शॉप पे मिल जाएगा। ये आप तभी अप्लाई करें जब आपके, अ, थोड़े क्लोज वन की शादी हो और आप थोड़ा सा हैवी makeup look चाहते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा ब्लिंगी लगता है। सिर्फ आई लिड पे मैं पूरे आई शेडो के ऊपर इसको अप्लाई कर लूँगी वही रेगुलर ब्रश से, और हो सकता है कि थोड़ा सा उड़े भी और आपके पूरे फेस पे भी आए, तो डोंट वरी, आप कोई भी नॉर्मल टिश्यू लेकर उसको अच्छे से क्लीन कर लीजिए, वो बिल्कुल हट जाता है। लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है, तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। मुझे तो ये पर्सनली बहुत ही ज़्यादा पसंद है।
Makeup complete हो चुका है, अब मैं मिलती हूँ हेयर और ज्वेलरी के साथ। सो, मैं तो एकदम रेडी हूँ पार्टी में और वेडिंग्स एंड फंक्शंस में जाने के लिए। आप भी बहुत ही ईजीली ये लुक क्रिएट कर सकते हैं। आपको ये लुक कैसा लगा मुझे कमेंट करके प्लीज़ ज़रूर बताना। हेयर स्टाइल भी मैंने बहुत ही ज़्यादा सिंपल रखा है, मिड पार्टिंग करके बस बॉबी पिन से मैंने साइड के बालों को टक इन कर लिया। और अब मैं यहाँ पे लगा लूँगी एक बिंदी, क्योंकि बिंदी से बहुत ही ज़्यादा एनहांस हो जाता है पूरा लुक। आपको ये लुक विद मांग टीका अच्छा लगा या विदाउट मांग टीका? आपको ये लुक विद बिंदी अच्छा लगा या विदाउट बिंदी? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बहुत ही जल्दी मैं वेडिंग ज्वेलरी कलेक्शन भी आप लोगों के लिए लाने वाली हूँ। Thanks for watching, take care, bye bye.